हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका हमारे question and answer discussion session में, जहां आज का सवाल है, विकासशील समाजों के कार्य क्षेत्रों में नारी की उपस्थिति में वृद्धि के आशय की व्याख्या कीजिए। तो चलिए इस सवाल पर चर्चा शुरू करते हैं। विकासशील समाजों में काम का नारीकरण श्रम शक्ति में महिलाओं की बढ़ती भागीदारी को संदर्भित करता है, विशेष रूप से पारंपरिक रूप से पुरुषों के वर्चस्व वाली भूमिकाओं में। इस घटना के कई निहितार्थ हैं। आर्थिक विकास, महिला कार्यबल की भागीदारी में वृद्धि से श्रम पूल का विस्तार और उत्पादकता में वृद्धि करके देश की आर्थिक वृद्धि को बढ़ावा मिल सकता है। इससे घरेलू आय भी बढ़ सकती है और गरीबी भी कम हो सकती है। लैंगिक समानता, काम के नारीकरण को लैंगिक समानता की दिशा में एक कदम के रूप में देखा जा सकता है, क्योंकि महिलाओं को अधिक आर्थिक स्वतंत्रता मिलती है, जिससे अधिक सामाजिक और राजनीतिक सशक्तिकरण हो सकता है। शिक्षा, जैसे जैसे अधिक महिलाएं कार्यबल में प्रवेश करती हैं, अक्सर महिला शिक्षा पर जोर बढ़ जाता है, क्योंकि शिक्षित महिलाएं उच्च कुशल, बेहतर भुगतान वाली नौकरियों में भाग लेने के लिए बेहतर ढंग से सुसज्जित होती हैं। पारिवारिक गतिशीलता, पारंपरिक लिंग भूमिकाओं में बदलाव पारिवारिक गतिशीलता को प्रभावित कर सकता है। दोहरी आय वाले घर अधिक सामान्य हो गए हैं, जिससे संभावित रूप से घर में जिम्मेदारियों को साझा करने के तरीके में बदलाव आ रहा है। सामाजिक परिवर्तन, कार्यबल में महिलाएं पारंपरिक लिंग मानदंडों को चुनौती देती हैं और लिंग भूमिकाओं और अपेक्षाओं के प्रति दृष्टिकोण में बदलाव ला सकती हैं। कार्य स्थितियां, कार्य परिस्थितियों से संबंधित चुनौतियां हो सकती हैं, जिनमें लिंग आधारित भेदभाव, असमान वेतन और कार्य जीवन संतुलन के लिए अपर्याप्त समर्थन जैसे मुद्दे शामिल हैं। अवसरों तक पहुंच, सभी महिलाओं को कार्यबल में अवसरों तक समान पहुंच नहीं है, खासकर विकासशील समाजों में। शिक्षा, सामाजिक मानदंड और भेदभाव जैसे कारक महिलाओं की कुछ नौकरियों या करियर में उन्नति तक पहुंच को सीमित कर सकते हैं। देखभाल का बोझ, कई मामलों में महिलाओं को देखभाल की जिम्मेदारियों का असंगत बोझ उठाना पड़ता है, जो कार्यबल में पूरी तरह से भाग लेने की उनकी क्षमता को प्रभावित कर सकता है। नीतिगत निहितार्थ, सरकारों को कार्यबल में महिलाओं की भागीदारी का समर्थन करने के लिए नीतियों को लागू करने की आवश्यकता हो सकती है, जैसे माता-पिता की छुट्टी, किफायती बाल देखभाल और भेदभाव विरोधी कानून। कुल मिलाकर विकासशील समाजों में काम के नारीकरण के सकारात्मक और नकारात्मक दोनों परिणाम हो सकते हैं, जो लैंगिक समानता के स्तर, सरकारी नीतियों और सामाजिक दृष्टिकोण सहित विभिन्न कारकों पर निर्भर करता है। यह श्रम गतिशीलता में एक जटिल बदलाव का प्रतिनिधित्व करता है, जिसके लिए महिलाओं और समग्र रूप से समाज के लिए सकारात्मक परिणाम सुनिश्चित करने के लिए इसके निहितार्थों और संभावित नीतिगत हस्तक्षेपों पर सावधानीपूर्वक विचार करने की आवश्यकता है।